हेलो फ्रेंड्स तफुल फॉर्म डिक्स नरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस फीडियो में मैं आपको बताती हूँ कि आउटपुट यूनिट क्या होती है दोस्तो आउटपुट यूनिट जैसे कि आपको नाम सही समझ में आ रहा होगा आउटपुट तो ये करती क्या है यूजर को रिजल्ट प्रदान करती है जिस तरह से input unit user और computer को जोगने का कारे करती है ठीक उसी तरह output unit भी user और computer के बीच में communicate के लिए एक link बनाती है जब computer में special तरह के instruction के अनुसार data पर operation किया जाता है तब इस unit की help से ही computer जो होता है user को information प्रदान करता है इसके बात क्या होता है computer binary language में कारे करता है पर इसके दोरा दिये गए output को user आसानी से समझ सकता है जिस भासा में output दिया जाता है उसे high level language कहते हैं इसे input unit जो input devices होती है उसके तरह output devices की बहुत सारे होते है तो दोस्तों यह थी information की output unit क्या होती है इसी तरह की और information के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कीजिए इस वीडियो को like and share कीजिए और well icon को भी दबाईए ताकि जब भी मेरे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका notification सबसे पहले आपके पास पहुंचे